सत्य शिरिया काल फ्रेंड साधी आजी दी कहानी है सांज इह कहानी अमरित कौर जी दी रच्टना है कहानी कुछ इस परकार है तरम सियों किसान मजदूर एकता दे चंडे हेट दिन रात सरकार दे कान खोन लण वाले जो दे आँ दे नाल कदे शडका दे ते कदे रेलवे लाइना दे डट्या हुंदा सी जेडे पुलिस वालेयां दी ड्यूटी लगी होई सी ओहो उसनू कदे वी माडे ना लग दे किसे विच्चों उसनू अपने किंदर दा चेहरा चलक दा किसे विच्चों पिंदर दा उसनु दिली मुहो जिहा आउन लागपया सारें दा इही वी विचारे फर्चा दे बदेने उहो सोच दा इही वी तां तरने विच शामलने पावे इहना दा मकसद हो रे तो पशा तां इही वी नाल ही चल देने एक दिन शाम दा कुस मुसा जिया होया एक किसान ने जोरदार पाशन दिता किसान मजदूर एक ता जिन्दाबाद दे नार्या नाल आस्मान गुंजल का तरमस्यों ने देख्या उस दे पिछे खड़े दो पुलिस वाले वी दबवी आवाज वीच जिन्दाबाद आख रहे सन तुसी दा पाई सरकारी बंदेयो तरमस्यों ने अंदरों खुश हुंदिया हौली जहे किहा मैं वी कसान दा पुत हां बापुजी पहले ने कोल नू हुंदिया आख्या ते मैं मजदूर दा दूसरा बोल लिया बापुजमीर बोल पेंदी ये की करिये पर फर्ज उच्ची वाज नहीं कड़न दिन्दा पहला एना कहके चुप कर गया तरमस्यों दिया अक्खां सिलिया हो गया उस दाजी कीता उस नू कोट के सीने नाल ला लवे पर इस तरह नहीं सी कर सकता पता नहीं किन्या को दुआवा उस दे अंदर अंदरों निकल लिया उना सरकारी फर्जा दे बजजे लई अते पता नहीं किन्य वार उना दे फर्जा दे बजजे मुलाजमा दे दे हाथ जुडे आपने बजूर का दी कामजाबी लई ठांक यू प्लेस स्थ्क्राइब ट्राइब माचल ओर मोर वीथिए